आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है हमारे चैनल पर। कैसे उम्मीद करता हूँ कि आप सब बढ़िया होंगे। तो आज मैं पे bbmku का बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पे जो आपका IVS B का, ठीक है, IVS B का जो हम पढ़ने वाले हैं emotional intelligence, ठीक है, emotional intelligence का ये हमारा IVS B का पेपर है, ठीक है। तो इसका हम यूनिट वन देखने वाले हैं, जो कि यूनिट वन में दिया गया। देखिए इंट्रोडक्शन टू मतलब इंट्रोडक्शन देना आपको emotional intelligence का, ठीक है, यानी कि भावनात्मक बुद्धिमत्ता का जो आपको यहाँ पे क्या देना है, आपको इसका इंट्रोडक्शन यानी कि इसका परिभाषा देना है। फिर मॉडल्स ऑफ emotional intelligence बताना है, सेल्फ अवेयरनेस के बारे में, self regulation, motivation, empathy and interpersonal skills, ठीक है, इंपॉर्टेंस ऑफ emotional intelligence, यानी कि इन सभी चीज़ों के बारे में आप लोगों को बताना यूनिट वन में दिया गया है। तो इन सभी चीज़ों को हम जो एक एक करके मतलब कि कवर करने वाले इस वीडियो में, तो आप लोग जो इस मतलब कि वीडियो पे बने रहेंगे। और अगर हम चैनल पर अगर नए आएंगे तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आगे भी आपको इस तरह का जो मोटिव मतलब कि अच्छे तरीके से जो वीडियो को देखने को मिलता रहेगा, ठीक है। तो देखिए हमारा जो पहला यहाँ पे दिया कि इंट्रोडक्शन टू जो मतलब कि emotional intelligence, ठीक है, यानी कि what is emotional intelligence, यानी कि तो यहाँ पे भावनात्मक यानी कि इमोशनल का जो मतलब होता है क्या होता है, भावनात्मक होता है, भावना होता है, ठीक है, भावनात्मक और intelligence का मतलब है कि बुद्धिमत्ता, ठीक है। तो emotional intelligence, ठीक है, what is emotional intelligence या फिर मतलब भावनात्मक बुद्धिमत्ता क्या है, या फिर इसका इस तरीके से प्रश्न हो सकता है कि भावनात्मक बुद्धिमत्ता का जो है परिभाषा लिखें। तो भावनात्मक बुद्धिमत्ता क्या है, यानी कि what is emotional intelligence. तो देखिए भावनात्मक बुद्धिमत्ता जिसको हम emotional intelligence कहते हैं, यह एक मनोवैज्ञानिक गुण है। क्या है, एक मनोवैज्ञानिक, ठीक है, मन का जो मनोवैज्ञानिक गुण है जो व्यक्ति की सामाजिक और आत्मिक, ठीक है, व्यक्ति का जो सामाजिक हो सकता है, आत्मिक यानी कि जो आत्मा, ठीक है, आत्मा आत्मिक सफलता को सुनिश्चित करने में मदद करता है। यानी कि ये जो भावनात्मक गुण होता है, यानी कि भावना, ठीक है, भावनात्मक बुद्धिमत्ता जो होता है एक मनोवैज्ञानिक गुण है और यह व्यक्ति को मतलब कि सामाजिक और आत्मिक यानी कि आत्मा के साथ जो सफलता को प्राप्त करने, सफलता को सुनिश्चित करने में क्या करता है कि हमारी मदद करता है। यह भावनाओं, अनुभवों और संबंधों को समझने, नियंत्रण करने और प्रभावित करने की क्षमता को संकेत करता है। भावनात्मक बुद्धिमत्ता हमें स्वयं को पहचानने और अपनी भावनाओं को नियंत्रित करने, दूसरों की भावनाओं को समझने, संघर्ष को हल करने और सहयोगपूर्ण संबंध बनाने की क्षमता प्रदान करता है। यानी कि जो, जो हमारा जो यहाँ पे जो भावनात्मक जो बुद्धिमत्ता है ये क्या करता है, हमें खुद को पहचानने का जो एक अवसर देता है, ठीक है, हम अपने आप को इसकी मदद से जो है पहचान सकते हैं और दूसरों की भावनाओं को हम उसमें नियंत्रित रख सकते हैं, दूसरों की भावनाओं को हम समझ सकते हैं तो और किसी भी संघर्ष को हम हल कर सकते हैं, ठीक है। अगर अपनी भावना के साथ अगर हम अगर भावनात्मक अगर बुद्धिमत्ता अगर हमारे अंदर हो तो हम इन सभी चीज़ों को जो है कर सकते हैं, ठीक है। इसमें सहयोगपूर्ण संबंध बनाने मतलब बनाने की भी जो है इसमें क्षमता होता है। तो भावनात्मक बुद्धिमत्ता का महत्वपूर्ण पक्ष है कि हमें जो है वो अधिक संवेदनशील, संवेदन मतलब संवादशील और समर्पित व्यक्ति बनने में क्या करता है, हमारी मदद करता है। जो हमारे व्यक्तिगत, ठीक है, जो हमारे व्यक्तिगत और सामाजिक जीवन के विभिन्न पहलुओं में जो सफलता की प्राप्ति में मदद करता है, यानी कि बहुत इसका महत्व है, ठीक है, समाज इसका बौद्धिक बौद्धिक, ये आपका भावनात्मक बुद्धिमत्ता का, ठीक है, यानी कि emotional intelligence. आगे देखिए इसका भावनात्मक बुद्धिमत्ता के महत्वपूर्ण अंगों में स्व जागरूकता, ठीक है, स्व जागरूकता, स्व नियंत्रण, प्रेरणा, सहानुभूति और सामाजिक कौशल शामिल है। यानी कि कहने का मतलब यह है कि इनमें जो आपका शामिल कौन कौन सा है, तो देखिए इसमें आपका है सेल्फ अवेयरनेस, ठीक है, self awareness, self regulation, motivation, empathy and interpretation, मतलब इंटरपर्सनल स्किल्स, ठीक है, आपका इन सभी चीज़ें जो है वो आपका मॉडल्स, यानी कि दोस्तों आपका जो emotional intelligence है इन सभी चीज़ों में जिसका मतलब कि शामिल है, ठीक है। ये सब इसका क्या है, एक मॉडल है, इसका प्रकार है। अब देखिए अभी इन सभी चीज़ों को मैं करके डिफाइन करेंगे। देखिए स्व जागरूकता जिसको हम सेल्फ अवेयरनेस बोलते हैं, तो यह जो है उन भावनाओं, विचारों और धारणाओं की जागरूकता है जो हमारे अंदर होती है, ठीक है। यह क्या है, एक भावना है, विचार है, धारणा है की जागरूकता है जो हमारे अंदर क्या होता है, निवास करती है। और स्व जागरूकता को हमें स्वभाव और स्वभाव, सीमाएं और मजबूरियां और कमजोरियों को समझने में क्या करती है, हमें मदद करती है। यानी कि जो सेल्फ अवेयरनेस है दोस्तों, ये क्या करता है कि उन भावनाओं को, विचारों को, धारणाओं की जो जागरूकता है जिसके जो हमारे अंदर होती है, और इसकी मदद से हम स्वयं की जागरूकता हमें स्वभाव, सीमाएं, मजबूरियां और कमजोरियों को समझने में हमारी क्या करता है, मदद करता है, ठीक है। अब देखिए दूसरा अगर हम देखें स्वनियंत्रण, जिसको हम सेल्फ रेगुलेशन बोलते हैं, तो यह हमारी भावनाओं, प्रतिक्रियाओं और क्रियाओं को नियंत्रित करने की क्षमता है। यानी कि इसमें क्या है कि हमारी भावनाओं को, प्रतिक्रियाओं और क्रियाओं को जो है वो नियंत्रित करने का इसके अंदर क्षमता होता है। स्वनियंत्रण हमें अपने व्यवहार को संतुलित रखने, यानी कि संतुलित, ठीक है, दोनों साइड जो है संतुलित बनाए रखने में स्वभाव को जो है प्रतिबंधित करता है और कार्यों के समय सर, जो सार्थकता लाने में क्या करता है, हमारी ये मदद करता है। ये क्या हो जाएगा आपका स्वनियंत्रण, यानी कि सेल्फ रेगुलेशन। आगे देखिए मोटिवेशन, जिसको हम प्रेरणा बोलते हैं, यह हमारी आत्मा को संचालित करने और लक्ष्यों की ओर प्रेरित करने की क्षमता है। यानी कि क्या है कि जो मोटिवेशन होता है यह हमारे आ, मतलब कि ये हमारे जो आत्मा को संचालित करने, ठीक है, उसको संचालित करने और हमारे जो लक्ष्य है उसको प्रेरित करने की क्षमता करता है। यानी कि अगर हम किसी भी चीज़ को अगर हम प्राप्त करना चाहें तो उसके प्रति क्या हमें मतलब हमारे अंदर मोटिवेशन होना चाहिए, हमारे अंदर मतलब खुद इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि हम उस चीज़ को कर सकते हैं, ठीक, उस चीज़ को प्राप्त कर सकते हैं। तभी आप मतलब कि किसी भी चीज़ को करने के लिए सबसे पहले आपके अंदर मोटिवेशन होना चाहिए, आपको मोटिवेटेड होना चाहिए, ठीक है, तभी आप किसी भी कार्य में आगे बढ़ सकते हैं और आप जो उसको मतलब कि बहुत अच्छे तरीके से जो है कर सकते हैं। तो प्रेरणा हमें उच्च स्तर के काम करने, आगे बढ़ने और संघर्ष को पार करने, स्वयं को सुधारने के लिए क्या करती है, मोटिवेट करती है, ठीक है। मोटिवेशन जो एक ऐसा चीज़ है दोस्तों कि अगर आप मान लीजिए अगर किसी चीज़ में मान लीजिए अगर पढ़ाई में अगर आपको मन नहीं लगता तो अगर आप उसमें अगर मोटिवेशन का अगर थोड़ा बहुत वीडियो अगर आप देख लेते हैं तो आप गारंटी के साथ मतलब कि मोटिवेट होकर आप इसलिए जो पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से मतलब मोटिवेशन का जो है काम होता है, ठीक है, प्रेरणा का। अब देखिए सहानुभूति, जिसको हम एम्पैथी बोलते हैं, ठीक है, तो यह हमारी क्षमता है जो दूसरों के भावों, अनुभवों और दुख सुख को समझने की क्षमता है। तो सहानुभूति हमें क्या करता है, सहानुभूति जो है दूसरों के साथ बेहतर संबंध बनाने, सहयोग करने और समानता को समझने में ये हमारी मदद करती है।
अब देखिए इंटरपर्सनल स्किल्स, जिसको हम सामाजिक कौशल बोलते हैं, ठीक है, सामाजिक कौशल, तो यह हमारी क्षमता है दूसरों के साथ सहयोगपूर्ण संबंध बनाने और सामाजिक परियोजनाओं में सफलता प्राप्त करने की कोशिश है, ठीक है। सामाजिक कौशल हमें संवाद करने, सुनने, संघर्षों को हल करने और सामान्य, ठीक है, सामान्य में मिलने में मदद करती है, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, सामाजिक कौशल हो गया, यानी कि इंटरपर्सनल इंटरपर्सनल स्किल्स। अब देखिए अगर हम इंटर यानी कि इंपॉर्टेंस ऑफ emotional intelligence की अगर बात करें, जो कि आपका यहाँ पे यूनिट वन में दिया गया, मतलब कि सारा टॉपिक दिया गया है, तो देखिए यानी कि इसका जो है भावनात्मक बुद्धिमत्ता का महत्व पूछ रहा है, ठीक है, इंपॉर्टेंस ऑफ emotional intelligence, यानी कि इसका महत्व क्या है। तो भावनात्मक बुद्धिमत्ता का महत्व है क्योंकि यह जो है हमें अपने आप को, ठीक है, हमें अपने और दूसरों के मनोवैज्ञानिक स्थिति को समझने, संघर्षों को हल करने, सहयोगपूर्ण संबंध बनाने, स्वतंत्रता और स्वतंत्रता और खुदरा प्रभाव को जो है प्रभावित करने में हमारी मदद करता है। भावनात्मक बुद्धिमत्ता हमारे सामाजिक, पेशेवर और व्यक्तिगत जीवन में सफलता के लिए महत्वपूर्ण है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको यह जो चैप्टर था आपका यूनिट वन, जो कि emotional intelligence पूरे अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। समझ में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अभी करेंगे।